नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार परीक्षा प्लस में। तो बच्चों, जिसका आप लोगों का इंतजार था, जैसे आज मैं सुबह सुबह ही आप लोगों से बोला था कि आज उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड आपके ADMIT CARD से रिलेटेड नोटिफिकेशन जरूर देगी, तो वो नोटिफिकेशन आ चुका है। अब एकदम अपना जो तैयारी है ना उसको और भी तेजी से कर दीजिए, जितना ज्यादा प्रैक्टिस हो प्रैक्टिस करिए, एकदम टेंशन ना रहिए, अच्छा खासा खाइए पिए और मौज में रहिए, जो आता है उसी को बार बार रिवाइज करते रहिए। तो ADMIT CARD कब से डाउनलोड होगा, आप अपना EXAM CITY अभी कब से देख सकते हैं कि किस जनपद में आपका एग्जाम है। तो यहां पर साफ साफ बोला गया है कि ये आपके दो दिन एग्जाम होगा, ये तो पहले भी बता दिया गया था, लेकिन पाली नहीं बताई गई थी। सत्रह और अट्ठारह को एग्जाम है, दो शिफ्ट में एग्जाम होगा, दो दो पालियों में होगा, एक दस बजे से लेकर बारह बजे तक, तो दूसरा आपका तीन बजे से लेकर पांच बजे तक है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। तो जो आपके EXAM CITY है, किस दिन आपका एग्जाम पड़ा है, किस डिस्ट्रिक्ट में पड़ा है, ठीक है, ये सभी सूचना आपको कब मिलेगा, दस तारीख, मतलब कल आपको वेबसाइट पर मिल जाएगी। दस दो दो हजार चौबीस को प्रदर्शित किया जाएगा। कल आपको वेबसाइट पर यूपीपीआरपीबी के आपको कब आपका परीक्षा होगा, किस पाली में होगा, कहां सिटी, कौन सी सिटी है, उसका डिटेल आपको दे दिया जाएगा। वो ADMIT CARD नहीं रहेगा, बस आपको EXAM CITY कहां है और किस डेट को है और कौन से शिफ्ट में है, ये आपको कल आपके वेबसाइट पर आ जाएगा, तो कल आप देख सकते हैं। उसके बाद से बोला गया है कि जो ADMIT CARD है वो आप ध्यान दीजिए, ADMIT CARD आपका लिखित परीक्षा का प्रवेश पत्र आपका कब होगा, तेरह दो दो हजार चौबीस से वेबसाइट से डाउनलोड हो जाएगा। कब से, तेरह तारीख से आपका डाउनलोड किया जा सकता है। अभी आपका कल से सिर्फ आपका क्या दिखाएगा, आपका EXAM CITY दिखाएगा, किस दिन पड़ा है और कौन से शिफ्ट में पड़ा है। तो ये इंफॉर्मेशन अभी उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड के द्वारा दी गई है। तो एकदम निश्चिंत होकर अपनी तैयारी को धार दीजिए। कोई दिक्कत समस्या है तो जरूर पूछिए। अभी कोई भी ADMIT CARD नहीं, EXAM CITY आप कल से जो है अपना चेक कर सकते हो और उसी हिसाब से अपना रिजर्वेशन, अपना टिकट जो भी हो, जहां जिसको जाना हो उसके अकॉर्डिंग आप अपना अपने ठहरने का जो है कहीं ना कहीं डेरा डालना पड़ेगा ना, EXAM CITY पड़ेगा, तो उसके लिए आप अपने अपने रिश्तेदारों को अप्रोच कर सकते हो। तो मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, जबरदस्त रहिए। तो चलिए इसी के साथ फिर हम आपसे मिलेंगे अगले इंफॉर्मेशन में। जय हिंद।